Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay chopra आपका हार्दिक स्वागत करता हूँ। मेरे प्यारे बच्चों, आज इस वीडियो में हम stray vacancy round के रूल्स के बारे में बात करेंगे, इसकी एलिजिबिलिटी के बारे में बात करेंगे, कौन-कौन से कैंडिडेट इसके लिए eligible हैं, कौन-कौन से कैंडिडेट इसके लिए eligible नहीं है, क्योंकि यूट्यूब पर ऐसे काफी सारे वीडियोज में गलत जानकारी दी जा रही है जिससे स्टूडेंट टेंशन में आ गए हैं। तो मैं आपको यहाँ पर फैक्ट बताऊंगा, इंफॉर्मेशन बुलेटिन के मुताबिक आपको मैं यहाँ पर बताऊंगा। इंफॉर्मेशन बुलेटिन में जो बातें लिखी हुई हैं वो MCC के हेल्पलाइन नंबर से हमने कंफर्म किया है, उनके सीनियर ऑफिसर से हमने बात की है। तो सबसे पहले मैं आपको इसके रूल्स बताऊंगा, उसके बाद में थर्ड राउंड में seat ब्लॉक होने के बाद कितनी सीटें आ सकती हैं stray vacancy round में वो बताऊंगा, और इसकी एक्सपेक्टेड Cutoff क्या रह सकती है stray vacancy round की कैटेगरी वाइज। आप सब जानते हैं हमारी जो Cutoff रहती है वो बिल्कुल एक्यूरेट रहती है, लेकिन थर्ड राउंड में जो Cutoff थी वो seat ब्लॉक होने के कारण एक्यूरेट नहीं रही थी, क्योंकि एक ही कैंडिडेट ने स्टेट में भी seat ले ली और ऑल इंडिया में भी seat ले ली, इससे seat ब्लॉक हो गई है और stray vacancy round में ये काफी seat आने की पॉसिबिलिटी है। तो सबसे पहले आइए हम stray vacancy round के रूल्स जान लेते हैं। तो MCC के revised information bulletin page number 42 पर क्वेश्चन नंबर 29 में यह पूछा गया है कि stray vacancy round के लिए कौन-कौन से कैंडिडेट eligible नहीं हैं। तो इसके पॉइंट नंबर 1 पर यह लिखा गया है कि जो stray vacancy round के लिए रजिस्टर्ड नहीं होंगे वो इसके लिए eligible नहीं है। कहने का मतलब यह है कि stray vacancy round के लिए जो कैंडिडेट रजिस्टर्ड होगा वही इसमें seat ले पाएगा। अभी इसमें फ्रेश registration की फैसिलिटी है। फ्रेश registration किन किन कैंडिडेट्स को करना है, तो जिन कैंडिडेट ने first round, second round, third round में registration नहीं किया है, stray vacancy round में वो seat लेना चाहते हैं तो उनको फ्रेश registration करना है। ऐसे कैंडिडेट जो second राउंड में seat तो अलॉट करवा ली थी लेकिन उनकी सिक्योरिटी मनी फॉरफिट हो गई थी, उन कैंडिडेट को फिर से registration करना है stray vacancy round के लिए। first round के कैंडिडेट को registration करने की जरूरत नहीं है, उनको seat अलॉट हो गई थी तो उनकी सिक्योरिटी मनी फॉरफिट नहीं हुई है क्योंकि वो फ्री एग्जिट था, इसलिए अगर first round के कैंडिडेट ने registration किया है तो उनको stray vacancy round में registration करने की आवश्यकता नहीं है इसमें। तो दो प्रकार के कैंडिडेट हो गए जिनको यहाँ फ्रेश registration करना है। फर्स्ट में जो जिन्होंने फर्स्ट, second, थर्ड राउंड में तीनों में registration नहीं किया है वो फ्रेश registration करेंगे। दूसरी टाइप के कैंडिडेट वो हैं जिन्होंने second राउंड में सिक्योरिटी मनी फॉरफिट करवा ली थी, वो यहां पर दोबारा से सिक्योरिटी मनी फिल करके फिर registration करेंगे। तो आपको stray vacancy round में अगर seat लेनी है तो इसके लिए registration जरूरी है। दूसरे नंबर पर पॉइंट पर यह लिखा गया है कि जिन कैंडिडेट्स ने किसी भी जगह या स्टेट में हो या MCC के किसी भी राउंड में किसी भी जगह अगर seat ज्वाइन कर रखी है या होल्ड कर रखी है, वो कैंडिडेट इसके लिए पार्टिसिपेट नहीं कर सकते, इसके लिए eligible नहीं है वो। अब ज्वाइन का क्या मतलब है? जिन्होंने परमानेंट ज्वाइन कर लिया। होल्डिंग का मतलब जिनके पास में seat ज्वाइन तो कर रखा है, अपग्रेड के लिए लगा रखा है, तो मतलब जिस कैंडिडेट ने अगर किसी seat को ज्वाइन कर रखा है या होल्ड में है, उसके उसके पास है वो seat, रोक रखी है उसने, तो वो कैंडिडेट इसके लिए eligible नहीं है। दूसरे प्रकार के कैंडिडेट eligible इसमें नहीं है जिसने seat ज्वाइन कर रखी है या होल्ड कर रखी है। तीसरे पॉइंट में इन्होंने लिख रखा है कि जिन कैंडिडेट ने थर्ड राउंड में seat अलॉट करवा ली और उसके बाद ज्वाइन नहीं किया, वो कैंडिडेट भी इसके लिए eligible नहीं है। जिसने ज्वाइन नहीं किया वो तो ऊपर वाले पॉइंट में आ गया कि वो eligible, जिसने ज्वाइन कर लिया वो तो वैसे भी eligible नहीं है, जिसने ज्वाइन नहीं किया वो भी eligible नहीं है। कहने का मतलब जिनका थर्ड राउंड में अलॉटमेंट हुआ है वो कैंडिडेट इसके लिए stray vacancy round के लिए eligible नहीं है। तो ये तीन प्रकार के इसमें इसके आंसर दिए गए हैं। इन तीनों को हमने क्लेरिफाई किया है MCC के हेल्पलाइन नंबर से, मैंने भी किया है, मेरे कलीग से भी करवाया है, मेरे असिस्टेंट से भी करवाया है, सभी से हमने क्लियर करवा लिया है। जवाब यही मिला है कि अगर किसी कैंडिडेट ने seat होल्ड नहीं कर रखी है वो कैंडिडेट इसके लिए eligible है, और जो कैंडिडेट इसके लिए रजिस्टर्ड होगा वो कैंडिडेट eligible है, और जिनको थर्ड राउंड में seat अलॉट नहीं हुई है, सॉरी seat अलॉट हो गई है, ज्वाइन नहीं किया है, वो कैंडिडेट भी इसके लिए eligible नहीं है। यानी थर्ड राउंड में seat अलॉट होनी ही नहीं चाहिए, वो कैंडिडेट इसमें eligible हैं। तो ये तीन प्रकार की कंडीशन है। इसके अलावा सारे कैंडिडेट eligible हैं, यानी कि जिनको जिनके पास कोई अभी तक seat नहीं है वो कैंडिडेट भी eligible है, और जिन्होंने registration कर दिया इसके लिए stray vacancy round के लिए वो भी कैंडिडेट eligible है, और जिनको थर्ड राउंड में seat अलॉट ही नहीं हुई है वो कैंडिडेट भी इसमें eligible है। तो मैं समझता हूं MCC का जो stray vacancy round के एलिजिबिलिटी के बारे में आपको बिल्कुल समझ में आ गया होगा। अभी काफी सारे यूट्यूब चैनल पर यह भी कहा जा रहा है कि किसी भी राउंड में seat अलॉट करवा ली वो स्ट्रे के लिए eligible नहीं है। ऐसा नहीं है। अगर आपने फर्स्ट में भी अलॉट करवाई है, second में भी अलॉट करवाई है तो आप eligible हैं। second राउंड में अलॉट करवाई है तो उसके लिए आपको फ्रेश registration करना होगा। थर्ड राउंड में अगर अलॉट करवा ली तो आप eligible नहीं है। स्टेट्स का भी ऐसा ही है, अगर आपने स्टेट में भी ज्वाइन कर रखा है seat तो भी आप eligible नहीं है stray vacancy round के लिए। यानी कि ज्वाइंट कहां भी हो, वो MCC में हो या स्टेट में हो, ज्वाइंट कैंडिडेट इसके लिए eligible नहीं है, और MCC के थर्ड राउंड में अलॉटेड कैंडिडेट eligible नहीं है, बाकी सारे कैंडिडेट eligible हैं, ये क्लियर है।
तो मैं सोचता हूं एलिजिबिलिटी के बारे में आप पूरा समझ गए होंगे। अब इसमें जो फाइनल stray vacancy round के रूल दिए गए हैं उसमें एक बात लिखी गई है कि after third round, third round के बाद में सभी स्टेट से लिस्ट मंगाई जाएगी, MCC भी अपना एक लिस्ट तैयार करेगा। तो जिन कैंडिडेट्स को थर्ड राउंड में seat अलॉट हो गई उनको बाहर निकाल दिया जाएगा, या स्टेट में अभी तक stray vacancy round तक किसी ने कैंडिडेट ने seat ज्वाइन कर ली उनको भी बाहर कर दिया जाएगा, तो वो registration नहीं कर सकते जो इनको बाहर कर दिया जाएगा। तो इस प्रकार की इसमें ये बातें लिखी है। इसमें स्टूडेंट कंफ्यूज है जो सेंटर स्टेट से डाटा के लिए बोल रहे हैं, इसमें वो कैंडिडेट में अगर उस लिस्ट में अलोटेड कैंडिडेट की लिस्ट में नाम है तो वो सिर्फ थर्ड राउंड की है MCC की। तो ये मैंने आपको क्लियर कर दिया है, तो ये आप बिल्कुल क्लियर हो चुके होंगे। यानी कि स्टेट में ज्वाइन नहीं होना चाहिए seat आपको, और MCC के थर्ड राउंड में seat अलॉट नहीं होनी चाहिए, और MCC में भी किसी राउंड में आपने ज्वाइन नहीं किया होना चाहिए। तो ये रूल हो गई। अब इसमें seat कितनी आ सकती है, तो जो पिछली बार seat आई थी 218 seat MBBS की वैकेंट होके आई थी, यानी कि 740 Seats थी पूरी की पूरी। लेकिन पिछले साल कुछ रूल्स अलग थे, अब की बार कुल रूल्स अलग हो गए हैं। पिछली बार रूल ये थे कि जिन्होंने ऑल इंडिया के second राउंड तक ज्वाइन कर लिया या स्टेट के second राउंड तक ज्वाइन कर लिया वो mop up में भी नहीं जा सकता, स्टेट के mop up में भी नहीं जा सकता, स्टेट में तो वैसे भी नहीं जा सकता। लेकिन अब की बार पूरा का पूरा ये बंदिश हटा दिया गया है, यानी कि कैंडिडेट ने अगर स्टेट का second राउंड ज्वाइन कर रखा है वो ऑल इंडिया में seat अलॉट करवा सकता है, ऑल इंडिया का थर्ड राउंड अगर उसने अलॉट करवा लिया तो स्टेट में जा सकता है। तो ऐसा कोई बंदिश नहीं है, इसके कारण seat ब्लॉकिंग हुई है अब की बार। और ये seat stray vacancy round में 700 आने की पॉसिबिलिटी है, यानी कि MBBS की 700 Seats इस बार आ सकती हैं stray vacancy round में। जो पिछली बार 218 seat आई थी, इस बार 700 Seats आने की पॉसिबिलिटी है, क्योंकि काफी सारे स्टूडेंट ऐसे हैं जिन्होंने स्टेट में तो seat ज्वाइन कर रखी है, ऑल इंडिया में seat उन्होंने अलॉट करवा ली है, और स्टेट वाले अभी रेजिग्नेशन की डेट भी दे चुके हैं कि इतनी तारीख तक आप रिजाइन करके जा सकते हैं ऑल इंडिया में। तो इसमें कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, सीटें काफी आएंगी, 700 Seats आने की पॉसिबिलिटी है। जब 700 Seats आएंगी तो Cutoff क्या रह सकती है, तो Cutoff रह सकती है ये देखो यूआर कैटेगरी की 607 Cutoff रह सकती है। हालांकि ये Cutoff मैंने यूआर ओबीसी ईडब्ल्यूएस की प्रेडिक्ट की थी थर्ड राउंड के लिए, लेकिन ये थर्ड राउंड के लिए साबित नहीं हो पाई seat ब्लॉकिंग के कारण। लेकिन ये स्ट्रे में जा सकती है इतनी Cutoff, क्योंकि अगर ये थर्ड राउंड में जाती इतनी कट ऑफ तो फिर थर्ड राउंड से स्ट्रे में कट ऑफ कम चली जाती, यानी कि उसमें कोई अंतर नहीं रहता। तो यूआर और ओबीसी की 607, ईडब्ल्यूएस की 605, एससी की 470, एसटी की 440 कट ऑफ रह सकती है stray vacancy round के लिए। तो ये मेरी एक्सपेक्टेड कट ऑफ है, इसको आप बिल्कुल एक्यूरेट मत मान के चलना। हो सकता है इसमें हम ऐसा अभी आइडिया नहीं लगा पा रहे हैं कि कौन सा स्टूडेंट स्टेट में सीट ले रहा है और कौन सा स्टूडेंट ऑल इंडिया में सीट ले रहा है। अगर ऑल इंडिया में सीट स्टूडेंट ज्यादा लेंगे तो स्टेट की कट ऑफ कम जाएगी, अगर ऑल इंडिया में स्टूडेंट ज्यादा तो स्टेट की कट ऑफ उसी हिसाब से। तो ये रहेगा कट ऑफ का जो आकलन है। हमने पूरा एनालिसिस करके पूरा डाटा निकाल के ये सब कुछ किया है, तो ये कट ऑफ इतनी जाने की पॉसिबिलिटी है। आप इसके अकॉर्डिंग अपना जो प्लानिंग वगैरह है उसी हिसाब से कर लें। आपको कहीं स्टेट में लेनी है, आपको कहीं ऑल इंडिया में लेनी है, तो ये मैंने आपको स्ट्रे वैकेंसी के रूल भी बता दिए हैं, एक्सपेक्टेड कट ऑफ भी बता दी है और एक्सपेक्टेड सीट भी बता दी है कि इतनी आ सकती है इसमें टोटल सीट्स। तो मिलेंगे नई जानकारी के साथ नए वीडियो में, तब तक मैं Harsahay चोपड़ा आपसे लेता हूं विदा। जय हिंद।